बंगला बगीचा क्षेत्र के रहवासियों को नीमच अमृत विकास योजना 2035 से बड़ी राहत मिलेगी। बंगला बगीचा व्यवस्थापन की प्रक्रिया तो चल रही है, लेकिन शहर के मास्टर प्लान में यह क्षेत्र अब तक आवासीय में शामिल है, जबकि छावनी क्षेत्र में कई जगह व्यावसायिक उपयोग हो रहा है। मास्टर प्लान में प्रावधान नहीं होने के कारण उपयोग परिवर्तन नहीं हो पा रहा है, लेकिन अब नए मास्टर प्लान में इस समस्या का समाधान हो जाएगा। बंगला बगीचा क्षेत्र को मिश्रित उपयोग में शामिल करने का प्रस्ताव बैठक में रखा गया है। अब नगर पालिका समिति को विस्तृत प्रस्ताव बनाकर देगी, जिससे उसे मास्टर प्लान 2035 में शामिल किया जा सकेगा। नगर तथा ग्राम निवेश द्वारा नीमच विकास योजना 2035 प्रारूप पर प्राप्त सुझाव व आपत्ति को लेकर गुरुवार को प्रथम सम्मेलन आयोजित किया गया। कलेक्टोरेट भवन स्थित सभा कक्ष में कलेक्टर मयंक अग्रवाल की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में प्राप्त सुझाव व आपत्तियों के निराकरण के लिए सुनवाई की तिथि पर चर्चा की गई है। बैठक में सांसद सुधीर गुप्ता ने सुझाव दिया कि जिन गाँवों को विकास योजना में शामिल किया गया है, वे और नगर पालिका नीमच द्वारा प्राप्त सुझाव व आपत्ति का अध्ययन कर कुछ सुधार या सुझाव देना चाहते हैं तो लिखित में समिति को दे सकते हैं, जिससे उन पर भी विचार किया जा सकेगा। इसके लिए एक महीने का समय दिया जाना चाहिए। बैठक में तय हुआ है कि नीमच विकास योजना 2035 प्रारूप पर प्राप्त सुझाव व आपत्ति के निराकरण के लिए सुनवाई 26 सितंबर को की जाएगी। बैठक में विधायक दिलीप सिंह परिहार ने बंगला बगीचा क्षेत्र की समस्या पर ध्यान दिलाते हुए कहा कि सरकार ने बंगला बगीचा समस्या का निराकरण तो कर दिया है, लेकिन यह क्षेत्र आज भी आवासीय क्षेत्र में शामिल है, जबकि कई जगह सालों से व्यावसायिक या मिश्रित उपयोग हो रहा है। अब व्यवस्थापन करवाने के दौरान उपयोग परिवर्तन नहीं होने से रहवासियों को दिक्कत आ रही है, इसलिए इसे मिश्रित क्षेत्र में शामिल किया जाए, जिससे बड़ी दिक्कत खत्म हो। इस सुझाव पर कलेक्टर अग्रवाल ने सहमति देते हुए नगरपालिका सीएमओ सीपी राय से विस्तृत प्रस्ताव बनाकर देने के लिए कहा है और इसे शामिल किया जा सकेगा। बंगला बगीचा क्षेत्र का व्यवस्थापन किया जा रहा है। यह क्षेत्र आवासीय उपयोग में आने के कारण व्यवस्थापन आवासीय उपयोग के रूप में ही किया जा रहा है, जबकि कई जगह मौके पर व्यावसायिक उपयोग भी हो रहा है। व्यवस्थापन के करीब 1800 आवेदन में से 1000 आवेदन में व्यावसायिक या मिश्रित उपयोग के आवेदन है। करीब 300 फाइल तो टीएनसीपी के पास पड़ी है। मास्टर प्लान में शामिल नहीं होने के कारण विभाग अनुमति भी नहीं दे रहा है। कुछ लोगों ने तो काम करवाने के लिए व्यावसायिक की भी आवासीय में व्यवस्थापना करवाया है। बंगला बगीचा क्षेत्र को मिश्रित उपयोग अर्थात आवासीय सह व्यावसायिक में शामिल किया जाता है तो 4000 से ज्यादा परिवारों को सीधा लाभ मिलेगा।